यहाँ की स्ट्रैटेजी है वो एक बार वापस डिस्कस कर लेते हैं। और एक चीज़ मैं बार बार हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि बड़े ट्रेंड को पकड़ के रखें। ये बड़ा ट्रेंड वायोलेट होगा सिर्फ और सिर्फ 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे, जो कि अभी यहाँ से बहुत नीचे है। तो जब भी बड़े ट्रेंड में कोई भी काउंटर ट्रेंड मूव मिलता है वो हमेशा आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है। और अगर बड़े ट्रेंड में, इसका मतलब क्या है, अगर बड़े ट्रेंड में गिरावट आए तो उस गिरावट से डरना नहीं है, उस गिरावट को एज अपॉर्चुनिटी यूज़ करना है हमेशा। और मैं ये इसलिए भी, अच्छा मैं ये इसलिए भी कह रहा हूँ कि ये नहीं कि सिर्फ कल मार्केट में 100 पॉइंट की रैली आ गई तो या 200 पॉइंट की रैली आ गई, जो हमने एक्सपेक्ट भी किया था कि 200 पॉइंट की रैली आ सकती है, नहीं भी आई होती है। आज अगर हम वापस भी गिर गए और अगर उस मार्क को हमने फिर भी ब्रेक कर दिया, तब भी मेरा व्यू वही रहेगा कि अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो अच्छे शेयर खरीदने का टाइम करेक्शन में ही आता है। अच्छे शेयर आप करेक्शन में खरीदेंगे तभी वो जब अगला अप ट्रेंड आएगा उसमें आपको रिवॉर्ड करता है। ये मार्केट का नियम है। अगर आप ट्रेडर हैं तो आप स्क्रीन को रिस्पेक्ट करिए, ट्रेंड के साथ रहिए, वो अलग बात है। लेकिन अच्छे शेयर खरीदने का वक्त करेक्शन में होता है, जो हमने पिछले 6-7 दिन में देखा, या हो सकता है आगे भी देखने को आपको मिल जाए। ट्रेडर अगर आप हैं तो ट्रेडर को दो तरीके की मार्केट होती है, एक होती है ट्रेंडिंग मार्केट, एक होती है चॉपी मार्केट। ट्रेंडिंग मार्केट में भी एक अप ट्रेंडिंग मार्केट, एक डाउन ट्रेंडिंग मार्केट। आपको दोनों तरफ की ट्रेड्स लेनी चाहिए। जैसे पिछले 4-5 दिन में ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी थी कि, अ, सेल ऑन रैली, कल से वो स्ट्रैटेजी बदली बाय ऑन डिप्स, ठीक है। अब अगर कल का लो ब्रेक हो गया तो वापस सेल ऑन रैली हो जाएगा मार्केट, लेकिन अब वापस एक मार्केट में स्ट्रैटेजी बनी है बाय ऑन डिप्स, ठीक, ठीक है। मेरे ख्याल से शॉर्ट ट्रेड अब खत्म हुई आशीष, अब यहाँ से आप वापस लॉन्ग रहिए, डिप्स पे बाय करने की कोशिश करिए, कंसोलिडेशन पे बाय करने की कोशिश करिए। शॉर्ट अब तभी बनेंगे, नए शॉर्ट अब तभी बनेंगे जब आप कल के लो के नीचे जाएंगे, रिसेंट लो के नीचे जाएंगे। दो तीन कारणों बता देता हूँ, उसके बाद हम मॉनेटरी पॉलिसी और ग्लोबल फैक्टर्स डिस्कस करेंगे। बाजार अब काफ़ी हल्का हो चुका है। जब हमने सीरीज की शुरुआत की तो हमने ये चीज़ कही थी कि मार्केट बहुत ओवरबॉट है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग्स हैं, लेकिन ये मार्केट सिर्फ इसलिए नहीं करेगा कि बहुत ज़्यादा लॉन्ग्स हैं, इसको कोई ना कोई ट्रिगर चाहिए। वो ट्रिगर मार्केट को मिल गया, ठीक है, उसकी वजह से मार्केट गिर गया। अब यहाँ पे मुझे लग रहा है कि मार्केट बहुत हल्का हुआ है। एक तो एफ I S net short में, अच्छा कल भी रैली बड़ी हुई है, लेकिन कल भी एफ I S ऐसा नहीं है कि जो वो, वो कोई लॉन्ग ऐड हुए, उल्टा कल और शॉर्ट ऐड हुए हैं। <laughs> जब सेटअप पे आएंगे तो एक्सप्लेन करूंगा। तो अभी भी इस रैली पर बिलीफ नहीं है लोगों का। लेकिन एक अच्छी चीज़ जो हुई, हमने डिस्कस भी की थी ये कि एफ I S भी बेच बेच के थक जाएंगे बियॉन्ड द पॉइंट, क्योंकि मार्केट में रेजिलियंस इतनी है। कल भी आप देखिए एफ I S की सेलिंग की इंटेंसिटी कम हुई है, और परसों भी एक चीज़ रियलाइज हो गई थी कि जितना एफ I S बेच रहे हैं उससे ज़्यादा डी I अब खरीदने को तैयार है इस मार्केट में, तो क्योंकि ये लेवल आ गए हैं उस लेवल के जहां पर डी I उस कैश को डिप्लॉय करने के लिए तैयार है। पुट कॉल रेशियो कल की रैली के बाद भी ओवरसोल्ड है, 0.74 पर हैं हम इस समय पुट कॉल रेशियो में। और अगर मेरा वो बॉटम का व्यू सही है, अगर इसमें बड़ा अगर है, अगर गलत हुए तो गलत हुए, तो यहाँ से बड़ी रैली होगी। तो रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में है। अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि निफ्टी में 1000 पॉइंट की रैली, बैंक निफ्टी में 2 से 3000 पॉइंट की रैली, तो रिस्क रिवॉर्ड जो है ना वो आपको four is to one, five is to one का है ऑलमोस्ट पोजिशनल ट्रेडर के लिए।
हाँ, थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी होगी मार्केट में, थोड़ी बहुत जैसे कहते हैं ना वायलेंस कई बार मार्केट में होगी, लेकिन व्यू वही है अब इस समय मार्केट में कि जो फैक्टर्स हमारे अगेंस्ट थे अब वही फैक्टर्स हमारे फेवर में काम करेंगे। चाइना की मार्केट देख लीजिए आप, क्रूड देख लीजिए आप और पॉलिटिक्स देख लीजिए आप। तीन फैक्टर थे जिन्होंने इस मार्केट को परेशान किया था और ये तीनों के तीनों फैक्टर एक बार वापस प्ले कर दीजिए तीनों फैक्टर्स। क्रूड, चाइना का मार्केट दिखाइए 77.28 पर, और कल हम 79 तक थे, आज 77 तो दो डॉलर और एडिशनल यहाँ पर आपके ऐड हुए। उसके अलावा आप चाइना का मार्केट फायर करते हैं और उसके अलावा आप ये जो मैंने कहा कि एक पॉलिटिक्स, एक बार दिखाइए जरा चाइना क्या कर रहा है इस समय। ये कुछ चीज़ें एकदम रेडी होनी चाहिए, अब एकदम ऑन द स्पॉट फायर हुआ और आ जाना चाहिए। चाइना देखिए अब इस समय कहाँ पर है और ये करीब करीब पौने चार परसेंट नीचे इस समय आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा।
ओके।